साथियों, ऑनलाइन अकेले पढ़ने वाले स्टूडेंट्स की एक मेंटलिटी होती है कि मैं काफ़ी अकेला हूँ। लेकिन दोस्त, अगर यही शब्द आपके चेंज हो जाएं और कन्वर्ट हो जाएं कि मैं अकेला ही काफ़ी हूं, तो चमत्कार होना शुरू होते हैं। आप डिसाइड करना पड़ेगा आपको कि मैं काफ़ी अकेला हूं या मैं अकेला ही काफ़ी हूं। साथियों, ऊपर आका है और नीचे आपका काका है। मेरा नाम है डॉक्टर अभिमन्यु कुमावत और आज हम बात करने वाले हैं कैसे ऑनलाइन पढ़ने वाले स्टूडेंट जो अकेले तैयारी करते हैं कैसे अपनी परफॉर्मेंस को एक्सट्रीम पर ले जा सकते हैं, साल भर मोटिवेटेड रह सकते हैं। मैं आज इस वीडियो में आपको ऐसे टिप्स देने वाला हूं जो आपको ज़िंदगी में कभी ना मिले। कई लोगों को लगता है कि सर आप नीट की बात करते हो, मैं ज़िंदगी की बात करता हूँ। मैंने कभी नीट जेई यूपीएससी की बात नहीं करी, मैं ज़िंदगी की बात करता हूँ। और आप अगर इन रूल्स को इंप्लीमेंट करते हैं अपनी लाइफ में तो आप दुनिया का कोई सा भी एग्जाम फोड़ सकते हैं। तो शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आप काफ़ी अकेले हैं या अकेले ही काफ़ी हैं? एक बार कमेंट सेक्शन में फटाफट से जवाब दीजिए कि आप काफ़ी अकेले हैं या अकेले ही काफ़ी हैं। क्योंकि हमेशा रहेगा, कभी आपको लगेगा कि आपका फ्रेंड्स का सपोर्ट नहीं है, पेरेंट्स का सपोर्ट नहीं है, फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं है, टीचर्स का सपोर्ट नहीं है, लाइफ में कोई सपोर्ट है ही नहीं है। लेकिन उस वक्त आपको ये महसूस करना पड़ेगा कि हर किसी को लड़ने पड़ते हैं अपने हिस्से के युद्ध, चाहे भगवान राम हो या महात्मा बुद्ध। रट लेना दोस्त, हर किसी को लड़ने पड़ते हैं अपने अपने हिस्से के युद्ध, चाहे भगवान राम हो या महात्मा बुद्ध। और याद रखना, याद रखना, याद रखना कि जिंदगी में सबसे जबरदस्त चीजें अकेला इंसान ही हासिल करता है, अकेला इंसान ही हासिल करता है, चाहे वो मौत हो या फिर सिंहासन हो, वो सिर्फ एक के लिए होते हैं। सिंहासन पे झुंड नहीं बैठता दोस्त, सिंहासन पे झुंड नहीं होता है। बंदरों के लिए सिंहासन नहीं होता, वो शेर के लिए होता है, जिसकी मेंटलिटी होती है कि मैं अकेला नहीं हूं, मैं अकेला ही काफी हूं। You are alone and enough. तो मैं वन बाय वन चीज़ें प्रोसीड करने वाला हूं, आपके साथ में डिस्कस करने वाला हूं वो चीज़ें जो आपकी तैयारी को हमेशा के लिए चेंज कर देगी। तो शुरू करें। एक बार चैट सेक्शन को लाल कर दिया जाए, फिर अपन स्टार्ट करते हैं इसको।
फटाफट से एक बार आपका जोश हाई है नहीं है, फटाफट से एक बार चैट सेक्शन को लाल कर दिया जाए, फिर अपन इसे शुरू करते हैं। घर से तैयारी कर रहे हैं ना आप, घर से तैयारी, घर से तैयारी। ये सेशन बहुत इंटरेस्टिंग है दोस्त, यहाँ जिंदगी का ज्ञान मिलने वाला है और बात करने वाला हूं, चाहे एग्जाम नीट का हो चाहे JEE का हो, दोनों की बात करूं, नीट हो चाहे JEE हो, मेन हो एडवांस हो, चाहे CUET हो, सबकी बात करने वाला। हालांकि नीट आजकल सबसे बड़ा एग्जाम है, ये युद्ध हमेशा चलता रहेगा, ये अलग बात है। ठीक है, ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। देखो, सबसे पहली बात जो हमें समझनी है, हर एक केस में याद रखनी है, वो ये कि हमें हमें माहौल बनाना है, माहौल बनाना है, क्योंकि जिंदगी में सारा खेल माहौल का है दोस्त। ये माहौल ही तो है जो हनुमान को समुद्र लांघने पे मजबूर कर देता है। ये माहौल ही तो है जो सचिन के साथ में बैटिंग कर रहे बैट्समैन को, जो बैट्समैन नहीं था बॉलर था, उससे भी सेंचुरी पड़वा देता है। ये माहौल ही तो है जो एक डिप्रेस इंसान को भी मेरे साथ बात करने से सुपर मोटिवेटेड फील करवाता है। ये माहौल है, ये माहौल है दोस्त। बीज में चाहे कितनी भी ताकत हो, बीज में चाहे कितनी भी ताकत हो, अगर उसकी सराउंडिंग मिट्टी सही नहीं है, उसमें खाद नहीं है, फर्टिलाइजर प्रॉपर नहीं है, पानी नहीं है, ऊपर से लाइट ही नहीं आ रही है, हवा नहीं है, बीज की ताकत खत्म हो जाती है। तो सिर्फ टैलेंट से कुछ नहीं होता, माहौल बनाओ। और जब अकेले तैयारी करते हैं ना, तो सबसे ज़्यादा मिस होने वाली चीज़ होती है माहौल। माहौल, हम माहौल की तलाश में यहाँ से वहाँ भटकते हैं, माहौल, माहौल नहीं मिल रहा, माहौल। तो अब हमें ये समझना है ना, आपको पता है ना, हनुमान जी ने बोला कि मैं तो सबको शक्तियां भूल गया हूं, मुझे तो नहीं पता समुद्र कैसे लांघ सकता हूं। उनको याद दिलाया जामवंत जी ने कि तुम कूद सकते हो, क्रॉस कर सकते हो, छलांग लगा सकते हो। माहौल का खेल है दोस्त, माहौल। तो हमें सबसे पहले माहौल बनाना है। अब माहौल कैसे बनता है उस चीज को आपको समझना है।
अपने रूम में, अपने रूम में, अपने रूम में सब चिपका डालो, सब चिपका डालो कि जैसे रूम में घुसो तो पता रहे। अब क्या चिपका डालो, इसकी बात मैं करूंगा, इसकी बात मैं करूंगा। आपको पता है जब भगवान राम रावण को मार के आ गए थे और अयोध्या में शांति के साथ में रह रहे थे, तो माता सीता सिंदूर लगा रही थी, सिंदूर। हनुमान जी ने उन्हें देख लिया, बोले माता ये क्या है? बोले सिंदूर है। ये क्यों लगा रही हो आप? बोले ये मेरा राम के प्रति समर्पण है, ये मेरी राम के प्रति कर्तव्य निष्ठा है, ये मेरा राम के प्रति पति प्रेम है, और यही राम है, मैं राम को यहीं से महसूस करती हूँ। तो हनुमान जी को ईर्ष्या हुई, जेलस हो गए कि क्या बात कर रही हो आप, इतनी समर्पित हैं, सिंदूर लगाती हैं, हाथ से मैं भी सिंदूर लगाऊंगा। और हनुमान जी ने अपनी पूरे शरीर को सिंदूर से रंग लिया और वो कहलाए बजरंग बली, जो आ, सिंदूरी दिखता है कि मैं राम के प्रति समर्पित हूं। तो हनुमान जी ने क्या किया, खुद को रंग के क्या किया, माहौल बनाया कि मेरा समर्पण राम के लिए सबसे ज्यादा है। मैं सिर्फ माहौल की बात कर रहा हूं दोस्त। अब माहौल आप कैसे बनाओगे इस बात को समझो। आपके पास एक कमरा है, उस कमरे में, उस कमरे में ऑल ऑर्गेनिक रिएक्शंस जो विश्वास बैच वाले बच्चों को मैंने दिया, चिपका दो। डरो मत, पापा क्या सोचेंगे, मम्मी क्या सोचेगी, आसपास वाले क्या सोचेंगे, ये मत सोचो। माहौल बनाओ। रूम में घुसते ही तुम्हें महसूस हो जाए कि मैं इस रूम में क्यों बैठता हूं, क्योंकि तुम्हारा रूम रूम नहीं है दोस्त, वो जंगल है जहां तुम्हें तपस्या करनी है और वहां माहौल होना बहुत जरूरी है। सारे physics के फॉर्मूलाज, ये मुझसे प्रॉमिस करना पड़ेगा, ये चिपकाना पड़ेगा। लास्ट में ढूंढते हो सर वो वो फॉर्मूलाज सर वो, वो बोलो तो सही सर, वो फॉर्मूलाज क्या सर वन शॉट में करवा दो सर। अरे खच्चर अभी करो।
अभी मेहनत करो यार। सारे फिजिकल chemistry के formulas, all physical chemistry formulas, all physical chemistry formulas. हमने चार्ट रिलीज किए हैं, कुछ चार्ट्स बनाए हैं हमने, अभी मेरे पास में नहीं है, आप सर्च करोगे ए बी के सर चार्ट्स, है ना, neet kaka jee चार्ट्स, तो आपको दिखेंगे। बहुत सारे चार्ट बनाए। वो चार्ट क्यों बनाए हमने? रूम का माहौल चेंज करने के लिए, माहौल चेंज करने के लिए, ताकि बच्चा चिपका दे तो माहौल चेंज हो जाए। हाँ, ये हमने कर लिया। ऑल इनऑर्गेनिक रिएक्शंस, इनऑर्गेनिक में जितनी रिएक्शन है, चाहे वो ओस्टवाल्ड रिएक्शन हो, चाहे कॉन्टैक्ट प्रोसेस हो, चाहे डिकॉन्स प्रोसेस हो, हाँ, सॉल्वे प्रोसेस हो, सब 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 सब। ऑल biology NCERT एग्जाम्पल्स, इन सबके हमने चार्ट भी बना रखे हैं, सबके चार्ट बनाए हैं। आप मेहनत करो, नहीं हो पा रही है तो चार्ट का इस्तेमाल करो, बट कोशिश पहले ये करो कि खुद के हाथ से बनाओ, खुद के हाथ से बनाओ। तुम्हें अकेलापन महसूस नहीं होगा, तुम्हें रूम में जाते ही महसूस होगा कि वाह ये तो जन्नत है। वो दीवारें बोल उठेंगी दोस्त, वो बोल उठेंगी। अगर दीवार पे चिपका होगा ना, दीवारें पेंट से नहीं बोलती है दोस्त, और पेंट लगी हुई दीवार अगर बोलने लगे तो तुम्हें साइकेट्रिस्ट की ज़रूरत है, तुम्हें किसी तांत्रिक की ज़रूरत है। फॉर्मूला वाली दीवार आपसे बात करेगी दोस्त, और वो फॉर्मूला आपको ज़िंदगी में आगे बढ़ाएगा। चिपका दो, रैंक अपने आप चिपकी हुई दिखने लगेगी उसके ऊपर, चिपका दो। ऑल biology NCERT एग्जाम्पल्स ये हमने चिपका दिए। सारे laws, all the laws, all the laws, ये सुपर इंपॉर्टेंट है। किसके लॉज सर? तो फिजिकल chemistry के, फिजिकल chemistry के और physics के, और physics के। भर दो, मुझे फोटो चाहिए, मुझे फोटो चाहिए, मुझे फोटो चाहिए। मैं सात दिन का टाइम दे रहा हूं, लेकिन मुझे फोटो चाहिए मतलब चाहिए। अभी मैंने दिया, ये काम दिया, विश्वास बैच वाले बच्चों को ये काम दिया और बच्चों ने मुझे भेजा, मुझे अच्छा लगा, मैंने कहा मजे आ गए यार, तुम तो मेहनती बच्चे हो। सात फिजिकल chemistry क्या है? लॉज, हाँ, Dalton's law, Gay-Lussac's law, Boyle's law, Charles law, Henry's law, Raoult's law, Dalton's law, Ostwald's law of dilution, Kohlrausch law.
सिर्फ लॉ ही है, सुबह से शाम तक लॉ है। ली चैटलियर्स प्रिंसिपल, ये लो, वो लो, इसको लो, उसको लो, हार्डी सुलझे लो, क्या है उसमें? लॉ। माचिस की लॉ नहीं, लॉ। लॉस पे physics और फिजिकल chemistry चलती है। सारे लॉ चिपका दो। और क्या कर सकते हो? ऑल एसिड्स, जितने एसिड्स पढ़े चिपका दो, ऑल बेसिस चिपका दो, जो तुमने पढ़े हैं वो चिपकाओ यार। माहौल बनाओ, माहौल तुम बनाओगे। ए, सर, सर एक बात कहें क्या? हाँ कहो कहो। सर हमारे घर पे पढ़ने का माहौल नहीं है। तो तुम बनाओगे बेटा, तुम, तुम बनाओगे। माहौल कौन बनाएगा? माहौल तो तुम ही बनाओगे। किसी दूसरे से उम्मीद करते हो? माहौल खराब करेंगे लोग तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए नकारात्मक परिस्थितियां पैदा करेंगे। सकारात्मक तुम्हें करनी है, वो बिगाड़ेंगे। वो चाहते हैं तुम सक्सेसफुल ना हो पाओ, वो चाहते हैं कि तुम बर्बाद हो जाओ, वो चाहते हैं कि तुम मेहनत करने से बचो, वो चाहते हैं कि तुम भी उनकी तरह कामचोर हो जाओ। लेकिन तुम्हें माहौल बनाना है दोस्त, क्योंकि माहौल तुम्हारी जिंदगी बनाएगा, वो माहौल तुम्हारी जिंदगी बनाएगा। तुम सोचते रहोगे अरे सर, सर क्या करें सर, सर माहौल नहीं है सर। माहौल तुम्हारी जिंदगी बनाएगा दोस्त, माहौल। तो क्या सब लोग माहौल बनाओगे, हाँ या ना? जमूरो सुन रहे हो? उस्ताद ने तुम्हें बोला है कि माहौल बनाना है, मतलब माहौल बनाना है, और दिल से बनाना है, दिल से बनाना है, दिल से बनाना है, घास नहीं काटनी है, बहुत क्रिस्टल क्लियर साफ सुथरा काम करना है, साफ सुथरा, साफ सुथरा, साफ सुथरा। तुम्हारे साथ में पता है क्या दिक्कत है? तुम्हारे साथ में पता है क्या दिक्कत है? तुम्हें किसी की इंस्टाग्राम प्रोफाइल अगर अच्छी दिख जाए ना, तो तुम उसे दस बार देखते हो। हम्म, एंजल या एंजेला, है ना, कई टाइप के लोग होते हैं, एंजल या एंजेला, है ना। लेकिन तुम्हें अगर तुम्हारा खुद का काम खूबसूरत बनाना हो ना, तो तुम घास काटते हो, तुम मेहनत नहीं करते हो, खुद के काम की वैल्यू नहीं करते हो, खुद के काम की इज्जत नहीं करते हो। पता है हमारी आंखें डिराइव्ड है, डिजाइंड है खूबसूरत चीज़ों को देखने के लिए। हम ताजमहल देखने क्यों जाते हैं, हम पेरिस देखने क्यों जाते हैं, हम कश्मीर देखने क्यों जाते हैं, हम कुल्लू मनाली क्यों घूमते हैं, हम गोवा क्यों जाते हैं? क्यों? वो खूबसूरत है। तो हमें अपना कंटेंट खूबसूरत बनाना है, खूबसूरत बनाना है, खूबसूरत बनाना है।
खूबसूरत बनाना है। और हर एक केस में ये काम करना ही करना है। मैंने देखा, हाँ हाँ तो इंस्टाग्राम नहीं है तो अच्छी बात है, इंस्टाग्राम नहीं तो अच्छी बात है, हमारे पास में इंस्टाग्राम नहीं है तो इक्कीस तोपों की सलामी दिलवा दें लाल किले पे ले जाके कि मोदी जी इनके पास इंस्टाग्राम नहीं है, जरा इनको इक्कीस तोपों की सलामी दिलवाओ तो। हाँ दिलवा दिलवाओ, हाँ हाँ यही यही है, दिलवाओ इनको सलामी दिलवाओ, इंस्टाग्राम नहीं है इनके पास में, सलामी दिलवाओ इनको, पद्म भूषण दो इनको, पद्म विभूषण दो, भारत रत्न दे दो इनको। कैसी बातें करते हो। मैं एक बार हॉस्टल में गया, मैं एक बार ऐसे ही, हमारे यहाँ ऑफलाइन चलता है, हॉस्टल में गया, वहाँ पर एक बच्चा है, यूपी से आया हुआ था, यूपी से आया हुआ, उसने कैटरीना की फोटो लगा रखी है, कैटरीना की। मैंने कहा वाह बेटा वाह, शाबाश, ये तेरी दादी लगती है, नानी लगती है, चाची लगती है, मौसी लगती है, कौन लगती है तेरी? आ, सर ये मेरी फेवरेट एक्ट्रेस है सर। मैंने कहा वाह, तो इससे क्या मिलता है? मोटिवेशन है, क्या मिलता है इससे? आ, सर वो सर कुछ तो मिलता है सर। अरे अपने माँ बाप की फ़ोटो लगा, उनके साथ में ग्रुप फोटो लगा, उसका भी पोस्टर बनता है आजकल, वो तेरे से नहीं बनेगा, तेरे को कैटरीना की फ़ोटो चाहिए। तो क्या यार, क्या करेगा तू? माहौल बनाने का काम तुम करोगे और तुम्हें करना है, तुम्हें करना है। ये बात दिमाग में सेट हो जानी चाहिए, ये बात दिमाग में सेट हो जानी चाहिए। अब एक और देखो, सबसे इंपॉर्टेंट बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात ध्यान से देखनी, कुछ और चीजें हैं। एक चीज होती है स्टॉप वॉच। ये मेरा किया हुआ सबसे भयंकर एक्सपेरिमेंट है। बच्चे बोलते हैं सर मोटिवेशन नहीं है सर, सर पढ़ने का मन नहीं कर रहा सर, सर मोटिवेशन नहीं है सर, पढ़ने का मन नहीं कर रहा सर। स्टॉप वॉच ये इतनी पावरफुल चीज़ है कि आप जब भी वेनेवर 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 पढ़ने बैठो तो मोबाइल फ़ोन में या जैसे भी तुम इस्तेमाल करते हो, स्टॉप वॉच को चालू कर दो, चालू कर दो। अगर तुम बीच में टॉयलेट करने भी गए तो उसको बंद करके जाओ, बंद करके जाओ और शाम तक ये फाइनली चेक करो कि तुम कितनी देर मेहनत किए हो। अगर शाम को उस स्टॉप वॉच की स्क्रीन पर लिखा हुआ आ रहा है नाइन आवर थर्टी मिनट्स, उस पर लिखा हुआ आ रहा है नौ घंटे तीस मिनट, तुम्हें किसी के ताऊ से, किसी के बाप से मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं है। उस स्टॉप वॉच का मोटिवेशन तुम्हारी बॉडी में इतना डोपामिन सीक्रेट करेगा, इतना डोपामिन सीक्रेट करेगा कि अगले दिन तुम खुद ही खुद का रिकॉर्ड तोड़ना चाहोगे। यही तो मोटिवेशन है। हम ढूंढते हैं, हम कहाँ ढूंढते हैं मोटिवेशन? ए, सर कोई कॉट, सर कोई कॉट बोलिए ना सर, सर कोई शायरी बोलिए ना सर, सर बोलिए ना प्लीज़, सर कोई शायरी, सर कोई शायरी, सर कोई motivational movie sir suggest please sir. Sir आप हमें मोटिवेट क्यों नहीं करते? तुम्हें कोई मोटिवेट नहीं कर सकता सिवाय तुम्हारे खुद के। और ये एक तरीका है, मैंने इसका इस्तेमाल किया है। और कई लोग बोलते हैं, कई लोग बोलते हैं, एक स्टूडेंट मेरे पास में आई, हाँ ये तो एक्सट्रीम मोटिवेशन है, एक स्टूडेंट मेरे पास में आई, बोले सर मेरी परफॉर्मेंस ठीक नहीं आ रही है और पता नहीं सर क्या हो रहा है। ऑफलाइन के स्टूडेंट थे। <clears throat> मैंने कहा ठीक है, मैंने कहा ठीक है, कितने घंटे पढ़ती हो? सर बारह घंटे। मैंने कहा अच्छा। मैंने कहा आपके बारे एक काम करना, तुम गलती से किससे बात करते रहो अपने घर में आसपास, हाँ खाना खाने जाओ, वॉशरूम के लिए जाओ या फ़ोन स्क्रॉल करने लगो, तो अपने फ़ोन में स्टॉप वॉच से पढ़ना और जैसे भी ऐसी किसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो जाओ स्टॉप वॉच बंद कर देना। ठीक है सर, बढ़िया बात है। तो बारह घंटे पढ़ने वाली लड़की, बारह घंटे पढ़ने वाली, कितने घंटे पढ़ने वाली? बारह घंटे। उसने खुद का ओवरऑल टाइम निकाला और लास्ट में निकल के आया कि सर मैं ओवरऑल टाइम स्टॉप वॉच में लिखाया तीन घंटे, बाकी time I was distracted, I was distracted, मेरा फोकस ही नहीं था, मेरा मोटिवेशन नहीं था, और ये मेरा निकल के आया फाइनल आउटकम, फाइनल आउटकम। और इस आउटकम में कितना कबाड़ा हो गया? नौ घंटे का। जब आप अपनी डी डब्ल्यू आर बनाते हो तो रिग्रेट के साथ में अचीवमेंट भी लिखा करो भाई। अब मैं थोड़ा सा डी डब्ल्यू आर को अपडेट कर रहा हूं। डी डब्ल्यू आर में डी डब्ल्यू आर और अब ए भी रहेंगे इसमें, ए, या तो मैं तो कहता हूं कि इसको द्वार बना देते हैं। द्वार किसका द्वार? सिलेक्शन का द्वार, सिलेक्शन का द्वार। ये सिलेक्शन का द्वार आपको हर रोज देखना है, द्वार।
ये सिलेक्शन का द्वार आपको हर रोज देखना है। स्टॉप वॉच का यूज करो फिर, क्योंकि तुम्हें कोई मोटिवेट नहीं करेगा, तुम अपने मोटिवेशन खुद हो। देखते जाओ। अभी तो बहुत सारी चीजें मैं तुम्हारे लिए लाया हूं। हर रोज रात को सोने से पहले ये लिखना ही है, डी डब्ल्यू ए आर, द्वार, ये लिखना है। बहुत सारे बच्चे जो विश्वास बैच में हैं वो मुझे भेजने लगे हैं, काम करने लगे हैं और वो मेहनत कर रहे हैं। मुझे खुशी है इस बात की। द्वार, द्वार का मतलब क्या कि आज मैंने क्या किया, कल मैं क्या करूंगा, करूंगी, आज मैंने ऐसा क्या किया जो मेरा अचीवमेंट है, अचीवमेंट है। ये कहां से आएगा? ये स्टॉप वॉच से आएगा, ये स्टॉप वॉच से आएगा। और मैंने क्या ऐसा किया जो मेरा रिग्रेट है। देखो दोस्तों, एक बात याद करना, आपको हमेशा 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 कहा जाएगा कि आप पढ़े लिखे हो, पढ़े लिखे हो, पढ़े लिखे हो, लेकिन मैं ऐसे लोगों को नीरा बेवकूफ़ और अनपढ़ मानता हूं जो खुद के लिए नहीं लिखते हैं। आज तक तुमने किसके लिए लिखा? दो नंबर की स्टोरी के लिए, तीन नंबर के ऐसे के लिए, चार नंबर की डायलॉग राइटिंग के लिए, रिपोर्टेड स्पीच के लिए, एक्टिव पैसिव वॉइस के लिए। और क्या किया तुमने? क्या किया तुमने? क्या किया तुमने? खुद के लिए कभी नहीं लिखा। तुम लिखते रहे आधे नंबर के लिए, आधे नंबर के लिए, एक नंबर के लिए, और तुमने जिंदगी बिता दी इसमें। आधा नंबर, एक नंबर, आधा नंबर, एक नंबर, ये लिखना है। कितने लोग इस काम को रोज शिद्दत से कर रहे हैं और उनको इससे फायदा महसूस हुआ है, कमेंट में फटाफट से हार्ट बना दो। ये करना है। इसकी सेपरेट कॉपी बनानी है दोस्त, इसकी सेपरेट कॉपी बनानी है, सेपरेट कॉपी। और अगर तुम द्वार तीन सौ दिन भर पाए तो दुनिया में कोई माई का लाल नहीं है जो तुम्हारा सिलेक्शन रोक ले। अगर तुम द्वार को तीन सौ दिन भर पाए तो दुनिया में कोई माई का लाल नहीं है जो तुम्हारा सिलेक्शन रोक ले। अगर तुम द्वार को तीन सौ दिन भर पाए तो दुनिया में कोई माई का लाल नहीं है जो तुम्हारा सिलेक्शन रोक पाए। इस बात को ध्यान रखना हर एक कीमत पर, हर एक कीमत पर। एक और चीज देखो, ये क्या है? मोटिवेशन, माहौल बनाना है। ये क्या है? मोटिवेशन। ये क्या है? मोटिवेशन। मैं काफी अकेला हूं या मैं अकेला ही काफी हूं, ये आपको डिसाइड करना है। अब एक और चीज देखो जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, ध्यान से देखना।
बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है। देखो, मैं तो हमेशा कहता रहा हूँ कि दुनिया में अगर आप प्लानिंग कर सकते हैं तो अगर आपकी सामान्य बुद्धि भी है तो भी आप तेज़ दिमाग वाले इंसान को बीट कर देंगे। कहा जाता है ना कि एक मूर्ख इंसान भी जो प्लानिंग करता हो, जो प्लानिंग करता हो, एक इंटेलिजेंट को हरा सकता है। स्टॉप वॉच वाली टेक्निक आपको क्लास टीचिंग टीचिंग के लिए यूज़ नहीं करनी है, वो आपको सेल्फ स्टडी में काम में लेनी है, सेल्फ स्टडी में काम में लेनी है और कहीं काम नहीं लेनी है। अब एक और चीज़ समझो, मैंने बोला पेन मोटिवेशन, मोटिवेशन तो कहीं से भी ले सकते हो। जब आप अकेले पढ़ाई करोगे तो ये तुम्हारे बहुत काम आएगा, बहुत ज़्यादा काम आएगा। मैं कह रहा हूं साल भर में जो बच्चा ड्रॉप ईयर लेता है या दो साल तैयारी करता है या कोई बच्चा एक साल तैयारी कर रहा है, उसको साल भर में, साल भर में, साल भर में डेढ़ सौ पेन खाली करने हैं और उनको फेंकना नहीं है, संभाल के रखना है। फेंकना नहीं है, संभाल के रखना है। उनकी फोटोज लेनी है, अपने आप को इंस्पायर करना है, वो तुम्हारा इंस्पिरेशन बनेंगे। तुम क्या करते हो? तुम पता नहीं किस चीज़ की फोटो लेते रहते हो यार। कोई मुंह तिरछा कर रहा है, कोई होठ आगे निकाल रहा है, कोई होठ पीछे ले जा रहा है, कोई नाक टेढ़ी कर रहा है और फोटो पे फोटो लेते जा रहे हैं। इस बात को याद रखना कि हमें यह समझना है कि पेन फेंकने नहीं हैं, डेढ़ सौ पेन खाली करने हैं और इनको संभाल के रखने हैं। दस पेन खाली करोगे तो ग्यारहवां पेन खाली करने का मोटिवेशन अपने आप आएगा दोस्त, अपने आप आएगा। इस बात को ध्यान रखना है, नहीं रखोगे तो मात खाओगे, मात खा जाओगे, तगड़ी मात खा जाओगे। एक चीज देखो, एक चीज देखो, एक चीज देखो, सैड वर्सेस सैड, एक बहुत क्लासिक कंटेंट है, sad versus sad, sad versus sad, sad versus sad. मैं आपको सच बता रहा हूं, कि हर साल हर साल हर साल, और आप इसे एग्री करेंगे, और एग्री करेंगे तो एक बार कमेंट में यस बोलना, हर साल 33% स्टूडेंट ऐसा होता है, 33% स्टूडेंट, 33% स्टूडेंट हर साल ऐसा होता है। ऑफलाइन बैच में आता है तो मुझे महसूस होता है किसी ना किसी वजह से तैयारी करना बंद कर देता है। और उन 33% में 90% का रीजन, यानी कि तकरीबन 30% का रीजन होता है हेल्थ। हेल्थ कि सर तबीयत खराब हो गई थी, सर बीमारी हो गई थी, सर बीमारी के बाद तो मोटिवेशन खत्म ही हो जाता है। ऑब्वियस सी बात है, मोटिवेशन तो स्ट्रांग बॉडी से आता है, ताकतवर शरीर से आता है, ताकतवर मन दिमाग से आता है। जब मन शक्तिशाली, शरीर शक्तिशाली, शरीर शक्तिशाली, मन शक्तिशाली, दिमाग शक्तिशाली, मोटिवेशन अपने आप आएगा। तुम शरीर से खत्म पड़े हो, दिमाग से अपने आप खत्म हो जाओगे, मन तुम्हारा कुछ दृढ़ संकल्पित नहीं रह पाएगा, कोई बड़ा डिसीजन नहीं ले पाएगा, उसका मेहनत करने का मन नहीं करेगा, मोटिवेशन खत्म है। ध्यान रखना। देखो, सेड और सैड ये दो चीजें हैं। सेड वही होगा, एस ए डी वही होगा जो एस ई डी नहीं करेगा। एस ई डी क्या है? स्लीप। मैं फिर रिपीट कर देता हूं, स्लीप, एक्सरसाइज और डाइट। सर अकेले पढ़ते हैं मोटिवेशन नहीं आता, सर अकेले पढ़ते हैं तो मोटिवेशन नहीं आता है ना। अब ये कई एग्जाम्पल आएंगे इसमें, मोबाइल के बारे में बात करूंगा मैं थोड़ी देर में, एक बहुत गहन मुद्दा है, इसके ऊपर मैंने तो टेड टॉक दी है, मेरी टेड टॉक इसी के ऊपर रही है। मैं सारी स्ट्रेटेजी बताने वाला हूं, तुम ध्यान से सुनते जाओ, ध्यान से सुनते जाओ। ये एस ए डी है, यह है स्लीप, एक्सरसाइज, डाइट। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, आठ घंटे, सात से आठ घंटे सोना है, सोना है। अरे सर कैसी बात कर रहे हो सर, वो कल भैया दीदी मोटिवेट करके गए थे सर, वो एक नए सर भी आए हैं, तो वो पुराने सर भी हैं, वो, वो ऐसे मोटिवेट करते थे, जी तोड़ मेहनत करो, बीस घंटे पढ़ो। अरे वो बेवकूफ़ बनाते तुम, उनसे पूछना कभी खुद पढ़े हो, एग्ज़ाम क्रैक किए हो कोई सा? नहीं सर एग्ज़ाम तो क्रैक नहीं किए वो, लेकिन आ, सर वो दूसरे के इंस्टाग्राम आईडी का पासवर्ड क्रैक कर देते थे सर, इंटरनेट चलाना आता था उनको। तो सर कैसे हुए सर? उनको क्लिक बेट थंबनेल भी बनाते हैं सर वो। तो सर कैसे हुए सर? वो मतलब जानते हैं सर हम बच्चों को कैसे क्लिक करवाना है सर।
बकवास मोटिवेशन से दूर रहो। क्रैप भरा पड़ा है, क्रैप भरा पड़ा है। आठ घंटे सोओगे ना तो तुम्हारा कंसंट्रेशन एक्सट्रीम पे जाएगा, तुम्हारी लॉन्ग टर्मल मेमोरी एक्सट्रीम पे जाएगी, long term memory, long term memory extreme पे जाएगी, एक्सट्रीम पे जाएगी, लॉन्ग टर्म मेमोरी एक्सट्रीम पे जाएगी। और वो इन्वेस्टमेंट है। देखो स्लीप एक्सरसाइज डाइट है ना, एक्सरसाइज और डाइट से भी दस गुना इंपॉर्टेंट स्लीप है। फिर बोलते हैं सर स्ट्रेस हो गया, एंग्जाइटी हो गई, फिर फ्रस्ट्रेशन आया, फिर फिर साइकेट्रिस्ट के पास गए, फिर वो फिर दवाई दिए और फिर फिर सब वो तैयारी छूट गई सर। क्यों? बोले साइकेट्रिस्ट दवाई दिए ना सर, उससे क्या होता है सर, नींद आती है। तो भाई दुनिया में ट्रीटमेंट ही यही है। मेंटल हेल्थ का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। एक बच्चा पूछ रहा है सर सेक्सुअल एक्टिविटीज़ का कैसे ध्यान रखें? सेक्स एक बहुत बड़ा मुद्दा है, मैस्टरबेशन एक इशू है, नाइटफॉल एक इशू है। मैंने उसके ऊपर इसी चैनल पे एक सेपरेट वीडियो बनाया है, आप जाके उसे देख सकते हैं। फिलहाल यहाँ गौर करो, एक्सरसाइज करनी है, हर एक कीमत पर करनी है। और मैं फिर कह रहा हूँ, स्टेयर क्लाइंबिंग, सीढ़ियाँ चढ़ो। एक बच्चा मेरे पास में कल आया, बोले सर आप बोले थे कि पंद्रह से बीस मिनट सीढ़ियाँ चढ़नी है। बोले हाँ सर, पंद्रह से बीस मिनट सीढ़ियाँ चढ़े, कैसे चढ़े सर? मैंने कहा क्यों सर? मैं सीढ़ी चढ़ा और तीस मिनट में सीढ़ियाँ चढ़ दिया सर। तीस नहीं सर, तीस सेकंड में चढ़ दिया सर। सर उसके बाद हमारे घर में सीढ़ियाँ ही नहीं है सर, मैं कहाँ जाऊँ फिर? तो मैं पंद्रह मिनट तक सबसे ऊपर वाली सीढ़ी पे बैठा रहा और फिर उतर गया, फिर उतर गया सर। तो तू बेटा तीस सेकंड सीढ़ियाँ चढ़ा और फिर उतर गया। हम्म, क्यों? बोले सर सीढ़ियाँ ही नहीं है सर घर में, कैसे चढ़ूँ? अरे गधे, दस बारह सीढ़ियों को फिक्स कर और बार बार चढ़ उतर, बार बार चढ़ उतर, बार बार चढ़ उतर, पसीना आएगा। मैं पहले कह रहा हूँ, जो बहाएगी पसीना वो बनेगी हसीना, जो बहाएगा पसीना वो बनेगा जॉन सीना। पसीना बहाओ, पसीना बहाना पड़ेगा दोस्त, कोई ऑप्शन नहीं है, पसीना बहाना पड़ेगा, तभी नेगेटिव थॉट्स को ओवरकम कर सकते हो। नेगेटिव थॉट्स को ओवरकम करने का यही रास्ता है, नेगेटिव थॉट्स को ओवरकम करने का यही रास्ता है, और कोई रास्ता है ही नहीं दुनिया में। अगर कोई इंसान सिर्फ मेंटली एक्टिव है, अगर कोई इंसान सिर्फ मेंटली एक्टिव है, सिर्फ मेंटली एक्टिव है और फिजिकली एक्टिव नहीं है, फिजिकली एक्टिव नहीं है, उसका मेंटल फिजिकल इम्बैलेंस हो जाएगा, वो साइकेट्री का पेशेंट बनेगा, मेरी गारंटी है। Stress, anxiety, frustration, depression, suicidal thoughts, ये क्यों आते? पसीना नहीं बहाते, पसीना बहाओ, सब सेक्सुअल थॉट्स खत्म, खत्म। If you are physically active you can not be sexually active. एक एक्टिवेशन आएगा, या तुम फिजिकली एक्टिव हो या तुम सेक्सुअली एक्टिव हो। बैठे हो तो फिर वो गलत काम करोगे। सीढ़ियां चढ़ लिए, 20 मिनट पसीना बहा दिए, तुम्हारी औकात नहीं है, तुम ऐसे गलत काम करके बता दो। एनर्जी चाहिए ना उसके लिए, वो तो खत्म कर दी तुमने। मजबूत बनोगे, ताकत आएगी, शक्ति मिलेगी, समझ जाओगे तुम, समझ जाओगे तुम। समझ लो इस बात को, एक्सरसाइज करनी है, इससे इम्यून सिस्टम बूस्ट होगा, छोटे मोटे इन्फेक्शन नहीं होंगे, छोटे मोटे वायरस जो आते हैं ना, ये खत्म, फिनिश्ड, खत्म हो जाएंगे। छोटे मोटे वायरस वायरस खत्म है, औकात क्या है उनकी। अरे जब तुम्हारा इम्यून सिस्टम ताकतवर है, जब तुम्हारे शरीर में जान है, जब शरीर में ताकत है, तुम्हारी डाइट बढ़िया है, क्या वायरल इन्फेक्शन, क्या इन्फ्लुएंजा, हाँ, क्या स्ट्रेस, क्या एंजाइटी, क्या फ्रस्ट्रेशन, क्या डिप्रेशन। डाइट पे ध्यान दो। क्या करें सर? ड्राई फ्रूट्स। जो ड्राई फ्रूट्स नहीं ले सकते, जिनको लगता है महंगे हैं, दूसरा सोर्स ढूंढो। ये चने मूंग पे ध्यान दो बस, कोई दिक्कत नहीं। प्रोटीन होनी चाहिए बॉडी में, अमीनो एसिड्स होने चाहिए, चने मूंग पे ध्यान दो। ड्राई फ्रूट्स को भिगो लो, मेनली कौन से? अखरोट बादाम, अखरोट बादाम, अखरोट बादाम भिगो और इनको, इनको खाओ यार कंसिस्टेंटली। ऐसा नहीं है एक दिन लाए, सो पापा ला दिए, क्या ला दिए, 1 किलो बादाम ला दिए सर, ठीक है, एक महीने खाए सर, एक महीने रोज ऐसे मुट्ठी भर के फिर खा जाते हैं सर। अरे गधों, उनको नंबर्स में खाना होता है, 5 6 7 8, हाँ, 2-3 अखरोट खा लिए, 4-5 बादाम खा लिए, भिगो के खा लिया, 2-3 अखरोट खा लिए, 4-5 बादाम खा लिए, हाँ, 2-3 अखरोट खा लिए, 4-5 बादाम खा लिए, कंसिस्टेंटली खाए, साल भर खाए, कंसिस्टेंसी का रिजल्ट मिलता है दोस्त, कंसिस्टेंसी का रिजल्ट मिलता है दुनिया में, दुनिया में कंसिस्टेंसी का रिजल्ट मिलता है दोस्त। तुम्हें क्या लगता है, तुम्हें क्या लगता है, जब वो बूंद कंसिस्टेंटली चट्टान पे गिरती है, पत्थर पे गिरती है ना, तो उस चट्टान और पत्थर को उस पानी ने नहीं तोड़ा होता है दोस्त, उस कंसिस्टेंसी ने तोड़ा होता है।
जब कोई एक स्टूडेंट एग्जाम क्रैक करता है ना, उस स्टूडेंट ने एग्जाम क्रैक नहीं किया होता है, उसकी कंसिस्टेंसी ने क्रैक किया होता है। जब कोई इंसान भगवान बन जाता है ना, राजकुमार सिद्धार्थ से भगवान बन जाता है ना, तो मेडिटेशन से भगवान नहीं बना होता है दोस्त, वो कंसिस्टेंसी से भगवान बना होता है। अगर हार्डवर्क किंग है तो कंसिस्टेंसी क्वीन है, अगर हार्डवर्क राजा है तो कंसिस्टेंसी रानी है। साम्राज्य तभी बना पाओगे जब हार्डवर्क के साथ में कंसिस्टेंसी होगी। चमत्कार तो कंसिस्टेंसी का दीवाना है। जहां कंसिस्टेंसी है, जहां रेगुलरिटी है, वहां चमत्कार होना निश्चित है दोस्त। रुक ही नहीं सकता, होके रहेगा। रुक ही नहीं सकता, वहां चमत्कार होके रहेगा। आज नहीं तो कल होगा, उस पल नहीं तो दूसरे पल होगा, लेकिन होगा दोस्त, होगा। मरुस्थल से भी जल निकलेगा, आज नहीं तो कल निकलेगा। बी कंसिस्टेंट, बी कंसिस्टेंट। खाने में, एक्सरसाइज में, डाइट में, स्लीप में be consistent. Sleep, exercise, diet के लिए टाइम नहीं होता है, दूसरों के लिए समय होता है। वो एंजल नेहा का मैसेज आया है, आया है, क्या बोले? हाय बोले, फिर हम भी हाय बोले। एंजल नेहा तो सो गई क्योंकि फेक आईडी हो, पास वाले सरदार जी हैं वो तुम्हें बेवकूफ़ बना रहे, एग्जाम के बाद में बताएंगे मेरा नाम परविंदर था। अभी वो तुम्हें पागल बना रहे हैं, बाद में बोलेंगे मैं परविंदर था। और हम बैठे हैं रात भर से, एंजल नेहा का हाय के बाद रिप्लाई नहीं आया। हम बोले वो हाय में एक आई लगाई थी, हम चार आई लगा दिए, हाय लंबा लंबा हाय भेजा, हम ज़्यादा एफर्ट लगाया। एंजल प्रिया का रिप्लाई नहीं आया, बैठे हैं। दूसरों में इन्वेस्ट करते हो तुम, दूसरों में, और इसीलिए तुम सैड हो, इसलिए तुम डिप्रेस हो, तुम्हें फ्रस्ट्रेशन है, तुम्हें एंजाइटी है। दूसरों में इन्वेस्टमेंट से होगा ये, क्योंकि दूसरा तुम्हें धोखा देगा, देगा दोस्त। जहां मिलेगा उसे मौका, तुम्हें देगा वो धोखा, देगा। ये इंसान की फितरत है, वो धोखा देता है। लेकिन इंसान की एक और फितरत है, जब वो धोखा देता है तो हमेशा हमेशा कमजोर से मजबूत की तरफ जाता है, असफल से सफल की ओर जाता है, एक सामान्य इंसान से असामान्य इंसान की ओर जाता है। उसका मूवमेंट होता है। तुम ताकतवर बनो, तुम मजबूत बनो, तुम सफल बनो, खुद में इन्वेस्टमेंट करो, उसकी औकात नहीं है तुम्हें धोखा देके बता दे। तुम ताकतवर बनो, तुम ताकतवर बनो, तुम्हारा गोल होना चाहिए, वरना तुम निपट जाओगे। तुम्हें कौन पूछेगा यार, कौन पूछेगा तुम? सोचो जरा, तुम्हारे जैसे कई आए कई गए। ताकतवर बनो, गोल ओरिएंटेड बनो, फिर वो खींचे आएंगे।
तुम मैग्नेट बन जाओगे, तुम्हारे में शक्ति होगी, तुम्हारे में ताकत होगी, वो खींचे आएंगे। मधुमक्खियों के पीछे ना भागो दोस्त, तितलियों के पीछे ना भागो दोस्त, खुद का बागान बनाओ। अरे तितलियों का क्या है, जब बागान होगा न जाने कितनी आएगी। ताकतवर बनो, मजबूत बनो। तुम लोगों के पीछे भागते हो, फिर बोलते हो हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, हमारी कश्ती डूबी वहां जहाँ पानी कम था। ये बकवास बंद करो और ये गुटखा चबाना तो बंद कर दो बिल्कुल विमल वाला। खुद में दम लाओ, शक्ति लाओ, मजबूत बनो। ताकतवर लोगों को कोई डिच नहीं कर सकता, कोई धोखा नहीं दे सकता। मजबूत बनो, और मजबूत बनने का एक ही रास्ता है दोस्त, sleep well, exercise well, diet well. बहुत बहुत ज़्यादा ज़्यादा जरूरी है। एक चीज़ देखो, एक चीज़ देखो, एक चीज़ देखो, एक इशू आता है सर मोबाइल फ़ोन स्क्रोलिंग। मैं इस मुद्दे के ऊपर टेड टॉक दे चुका हूँ ना, टेड टॉक, टेड एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, आप जानते होंगे। मोबाइल फ़ोन स्क्रोलिंग सर ये बहुत होता है सर, क्या करें सर? हैं सर, मोबाइल फ़ोन स्क्रोलिंग बहुत होता है सर, मोबाइल फ़ोन स्क्रोलिंग बहुत होता है। अच्छा सर, वो <clears throat> हम एक टीचर का वीडियो देखे, सर ने बताया कि आईएएस कैसे बनना है, हमने यूट्यूब पे सर्च किया कि आईएएस कैसे बनना है, तो सर का वीडियो आया सर, हम देखे सर, फिर स्क्रॉल कर रहे थे, फिर उन्हीं सर का आया रिलेशनशिप के पांच नुस्खे। सर आईएएस वाले वीडियो के नोट्स नहीं बनाए थे हमने सर, रिलेशनशिप पांच नुस्खे सर नोट्स बना लिए सर हमने। तुम बेवकूफ़ हो, तुम्हें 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 तुम्हारी आंखें बेवकूफ़ बना रही है, तुम्हें फ़ोन का यूज़ करना नहीं आता, तुम गधे हो। एक एक कुली हैं जिनके बारे में मैंने टेड टॉक दिया, जिनका नाम है के श्रीनाथ। के श्रीनाथ ये बंदा कुली था, कुली। अभी क्या है सर? अभी आईएएस है, अभी आईएएस है सर। ये ये बंदा एर्नाकुलम रेलवे स्टेशन पर, एर्नाकुलम रेलवे स्टेशन पर कुली था। इसने क्या किया, इसने क्या किया, इंटरनेट था, वाईफाई स्टेशन पे फ्री लगा हुआ था। इस बंदे ने क्या किया कि ईयरफोन खरीदे, वाईफाई मिल रहा था, लगाए, सुनना शुरू, स्क्रीन की तरफ नहीं देखा। वहां जो आते हैं ना, गर्लफ्रेंड को पहली बार में कैसे इंप्रेस करें, बॉयफ्रेंड हो जाएगा आपका दीवाना, ये देखिए नहीं सर।
नहीं देखे दोस्त, ये नहीं देखे। सुना सुना, डिस्ट्रैक्शन नहीं हुआ। आंखें मत दो मोबाइल को, कान दो कान, कान दो कान। आजकल उसमें एआई है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, वो पकड़ लेता है कि इस गधे को क्या चाहिए। अच्छा ये गर्लफ्रेंड में इंटरेस्टेड ज़्यादा लग रहा है, चलो उसको और दिखाओ ऐसे वीडियो। फिर लास्ट में वो <laughs> टिंडर ऐप डाउनलोड कर लेता है, हाँ निपट जाता है। मोबाइल फ़ोन में जब भी कुछ सीखने वाला काम कर रहे हो, मोबाइल फ़ोन को उल्टा रखो, ईयरफोन लगाओ और पूरे फोकस से सुनो, नोट्स बनाते हुए चलो, नोट्स बनाते हुए चलो, नोट्स बनाते हुए चलो, नोट्स बनाते हुए चलो। आईज, मोबाइल फ़ोन की स्क्रॉलिंग को never give eyes, give ears, give ears. कान दो कान, और इस बात पे ध्यान दो, इस बात पे ध्यान दो। मोबाइल फोन को कान दो, आंखें मत दो, आंखें मत दो, आंखें मत दो, कान दो कान। बात समझ में आ रही है? मोबाइल फोन को क्या देना है? ईयर देना है, ईयर, कान देना है, कान देना है। और सबसे बड़ी बात, मैं आगे चलूं उससे पहले काम की बात सुन लो। आज बता देता हूं, बताना बहुत ज़रूरी है, सुनते जाओ। कंसंट्रेशन की प्रैक्टिस करो, क्योंकि तुम्हारा धर्म, ना तुम हिंदू हो, ना तुम मुसलमान हो, ना तुम क्रिश्चियन हो, ना तुम सिख हो, ना तुम जो भी धर्म होता है तुम नहीं हो। तुम क्या हो? तुम स्टूडेंट हो। और स्टूडेंट का एक ही धर्म होता है, कंसंट्रेशन की प्रैक्टिस करना। कई लोग मुझसे पूछते हैं कि हम क्यों पढ़ते हैं, स्कूल पास करके आ गए, फादर मदर सिस्टर वाली स्कूल में थे, हाँ पढ़ के आ गए, पढ़ के आ गए। सर मुझे आज तक ये समझ में नहीं आया हम पढ़ते क्यों हैं, तो मैं आज बता रहा हूँ, कंसंट्रेशन की प्रैक्टिस करने के लिए, क्योंकि कंसंट्रेशन ही चमत्कार का फाउंडेशन है। अगर आप में कंसंट्रेशन है, रिपीट कर रहा हूं दोस्त, अगर आप में कंसंट्रेशन है, एक्सट्रीम कंसंट्रेशन है, तो भगवान में और आप में कोई अंतर नहीं है दोस्त, अंतर ही नहीं है, आप ही भगवान हैं।
तुम्हें क्या लगता है तुम इक्यावन रुपए का प्रसाद चढ़ा के भगवान को खरीद लोगे? गणेश जी इक्यावन रुपए पास करवा दीजिएगा ना। पिताजी के 85% बने थे, हमारे 90 बनवा दीजिए ना गणेश जी, कुछ करिए ना। क्या इक्यावन रुपए में नहीं मानेंगे? कितना? 101। उतने में तो हम शिव जी को मना लेंगे। शिव जी करवा दीजिए ना, पास कर। पचास पचास रुपए में भगवान बिकता ना तो पता नहीं क्या होता। भगवान एक ही चीज से इंप्रेस होता है, अल्लाह एक ही चीज से इंप्रेस होता है, जीसस एक ही चीज से इंप्रेस होता है, कंसंट्रेशन। कंसंट्रेशन, एकाग्रता क्या है, एकाग्रता कितनी है। दुनिया में जितने चमत्कार हुए ना दोस्त, वो सब कंसंट्रेशन के प्रोडक्ट हैं। हमें कंसंट्रेट करना है और बोरिंग से बोरिंग चीज़ पे कंसंट्रेट करना है। अगर वो बोरिंग है तब भी कंसंट्रेट करना है, करना है। यही तो प्रैक्टिस है, यही तो प्रैक्टिस है, यही तो तुम्हें महान बनाएगी, यही तो तुम्हें अलग बनाएगी। तुम न्यूरो सर्जरी करने गए, तुम कोई पुल बनाने गए, तुम कुछ भी बड़ा काम करने गए, वहां चाहिए कंसंट्रेशन। दुनिया को इंसानों की जरूरत नहीं है, दुनिया को कॉन्सेंट्रेटेड लोगों की जरूरत है। दुनिया को कॉन्सेंट्रेटेड लोगों की जरूरत है, दुनिया को कॉन्सेंट्रेटेड लोगों की जरूरत है। और जिसको भी तुम अपने धर्म का फाउंडर मानते हो ना, पैगंबर मोहम्मद को मानते हो, तुम सनातन धर्म को मानते हो, तुम जीसस को मानते हो, तुम गुरु गोबिंद सिंह साहब को मानते हो, तुम किसी को भी मानते हो, तुम पता है उन्हें क्यों मानते हो? क्योंकि उनका कंसंट्रेशन लेवल तुमसे बहुत ज्यादा था। और तुम अगर कंसंट्रेशन हासिल कर सकते हो तो तुम महान हो, तुम महान हो। एक चीज को ध्यान रखो, एक चीज को ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको बता रहा हूं। आपके दिमाग में, आपके दिमाग में दो टाइप के थॉट्स आएंगे, दो टाइप के थॉट्स आएंगे। एक नेगेटिव थॉट्स, और ये कितने होंगे? ये 90% होंगे। मेरा नहीं होगा, मुझसे नहीं होगा, पेरेंट्स क्या सोचेंगे, पड़ोसी क्या सोचेंगे, घर वाले क्या सोचेंगे, अब क्या होगा, तब क्या होगा, और ना जाने क्या क्या। एक चीज़ ध्यान रखना, एक चीज़ की प्रैक्टिस करना, उसको बोलते हैं मेमोराइजेशन। मन ही मन में सोचना कि मैं आज फिजिकल chemistry के सारे लॉज के बारे में सोचूंगा, मैं आज physics के सारे लॉज के बारे में सोचूंगा, Newton's law, Wien's law, Stefan's law, Biot Savart law, Ampere's law, Kirchhoff law, Fleming's law, सारे लॉज के बारे में सोचूंगा। सोचो सोचो, भी काम करना शुरू करोगे तो तुम्हें फील होगा कि तुम्हारी ज़िंदगी में चमत्कार होना शुरू हो गया, नेगेटिव थिंकिंग बंद हो गई, घटिया बातें आना बंद हो गई और तुम अब एक्सट्रीम कंसंट्रेशन की स्टेट में जाने लगे हो। इस बात को ध्यान रखना। ये कुछ मेरी तरफ से बेसिक बातें थी जो आपको ध्यान रखनी है, इम्प्लीमेंट करनी है। वापस रिपीट कर देता हूँ, माहौल बनाना है, स्टॉप वॉच का इस्तेमाल करना है, द्वार का इस्तेमाल करना है, पेन मोटिवेशन का ध्यान रखना है, सैड वर्सेस सैड, मोबाइल कैसे यूज़ करना है इसे ध्यान रखना है। ये सारी बातें मैंने इस किताब में बताई है। मैं कई किताबें लिख चुका हूँ, आज आपको दिखाता हूँ। ये अवसर, ये मैंने लिखी सारे गवर्नमेंट एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए अवसर। आई हेट 90% टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों के लिए, आपका छोटा भाई बहन कोई है तो उसे गिफ्ट करिएगा। जीत की रणनीति ये आपके लिए है। ये सारा कंटेंट मैंने कई सालों में डेवलप किया है और उन बुक्स में लिखा है। घर पर बैठने वाले बच्चों को मोटिवेशन और मेंटरशिप की ज़रूरत होती है। हर बार, हर बार, हर बार आपको मैं मोटिवेट नहीं कर पाऊंगा, कई बार आपको इनकी ज़रूरत पड़ेगी। एक बच्चा पूछ रहा है टॉक अबाउट मैस्टरबेशन, हस्त मैथुन क्या होता है, मैं उसके बारे में बात कर चुका हूँ। सेक्स लिख के neet kaka jee लिखिएगा, आपको पता लग जाएगा। उसके अलावा हमने ये बुक्स और लिखी हैं, जैसे ये NCERT Nichod बुक है, है ना, biology का है, ऐसे physics का NCERT Nichod है, माफ़ कीजिएगा chemistry का NCERT Nichod है, physics का NCERT Nichod है। ये भी हमने घर से तैयारी करने वाले बच्चों के लिए लिखी है। प्रैक्टिस के लिए हमने कुछ बुक्स लिखी है, जैसे ये NCERT word to word, ये कई लोगों ने सॉल्व की होगी, ये सबसे अमेजिंग किताब है biology की प्रैक्टिस के लिए, इससे बेहतर कोई किताब नहीं है। बहुत अमेजिंग किताब है, जिन लोगों ने यूज़ की है उनको पता है कि इस किताब की पावर क्या है। और भी कई सारी बुक्स हैं, जब आप लोग अमेजोन फ्लिपकार्ट पे सर्च करेंगे neet kaka jee के नाम से या मेरे नाम से, तो आपको ऐसी कई किताबें देखने को मिलेगी। आज का सेशन कैसा रहा, इसका फीडबैक ज़रूर से दीजिएगा। I will be pretty thankful to you. आज के लिए इतना ही है। Thank you so much, I love you all, good night. ऊपर आका है, नीचे आपका काका है। इस सेशन का फीडबैक देना मत भूलिएगा, अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करिएगा। All the best, thank you everyone, thanks a lot.